जय Hind, good evening, welcome to study powerpoint, this is Ankit Maurya. sgp यानी Switch Gear & Protection की इस नए वीडियो लेक्चर में आपका स्वागत है। आज हमारी वीडियो की टॉपिक है लाइटनिंग वैल्यू, यानी जो आपकी आकाशीय बिजली गिरती है उसमें कितना पोटेंशियल होता है, कितना उसमें चार्ज होता है और उसमें कितनी एनर्जी या कह सकते हैं पावर होती है। दूसरा हम जानेंगे lightning arrester क्या होता है और एक lightning arrester किस प्रकार से काम करता है। साथ में ये भी हम आपको बताएंगे कि कितने प्रकार के lightning arrester होते हैं। लेकिन ध्यान देना दोस्त, अगर आज की यह वीडियो देख लिए और lightning arrester यानी जो बेसिक वाला lightning arrester है इसको समझ लिए, तो आने वाला जो दो important आपके अरेस्टर है ना lightning arrester, वह बिल्कुल लिख ले जाओगे, क्योंकि बिल्कुल प्रिंसिपल आज के यानी जो आज बताने वाला हूं इसी के बेस पे वह पिछला वाला सब आधारित है। इसलिए इस वीडियो को तो यार कंप्लीटली देखना। तो सबसे पहले समझिए कि लाइटनिंग वैल्यू के बारे में। लाइटनिंग वैल्यू क्या होती है? देखो, आपके जो बादल होते हैं ना, उनकी जो अर्थ के सरफेस से ऊंचाई होती है वह 500 से लेकर के 3000 फीट के बीच में यह बादल पाए जाते हैं जो आकाशीय बिजली गिराने में मदद करते हैं। तो पहली पॉइंट तो आपकी यह हो जाएगी। दूसरी पॉइंट आपकी क्या है? दूसरी पॉइंट यह है कि आवेश केंद्र जो बिजली गिराने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, इनकी हाइट जो होती है वह 1000 से लेकर के 5000 फीट के बीच में होती है। अगर तीसरे नंबर पॉइंट की बात करें, जो आपकी बिजली होती है यानी जो आकाशीय बिजली होती है उसकी मैक्सिमम चार्ज ऑन क्लाउड यानी जो बादल की मैक्सिमम चार्ज होता है ना वो कितना होता है? 10 कूलाम, और 10 कूलाम एक बहुत बड़ी राशि होती है। ठीक है, अगला देखिए तो अगला क्या है? मैक्सिमम पोटेंशियल ऑफ क्लाउड, यानी जो आपके बादल होते हैं उनका जो विभव है, यानी जो आकाशीय बिजली की बात की जा रही है, वहां जो विभव आता है ना वोल्टेज, वह करोड़ों वोल्ट होता है। देख सकते हैं 10 से लेकर के 100 मेगा वोल्ट लिखा गया है। और हाँ ध्यान दीजिएगा, कोई भी आपसे कभी भी पूछे ना कि आकाशीय बिजली जो गिरती है उसका कित-, मतलब वो कितना वोल्ट होता है, तो आप आंख बंद करके सीधा यही बोलेंगे करोड़ों वोल्ट होता है, कम नहीं, लाख पचास हजार इस तरीके से नहीं, सीधे आप बोलेंगे करोड़ों वोल्ट होता है। ठीक है, आगे देखिए, एनर्जी इन लाइटनिंग स्ट्रोक, यानी जो लाइटनिंग आपकी गिरती है, जो बिजली गिरती है उसकी कितना एनर्जी होती है, तो लगभग वो मतलब 250 किलो वाट आवर, मतलब बहुत ज्यादा होती है, ऐसा कह सकते हो। और एक चीज यहीं पे बता दूं, यह जो बिजली गिरती है ना इसमें इतनी शक्ति होती है, अगर इसे कहीं स्टोर कर लिया जाए तो यार बहुत दिनों तक, मतलब यार काफी लंबे समय तक हम लोग यूज कर सकते हैं। लेकिन आपको पता ही है कि यह बिजली कहाँ गिरेगी, कब गिरेगी, किसी को पता नहीं रहता है। ठीक है, और इसीलिए इसका उपयोग या हम स्टोर नहीं कर पाते हैं। और एक चीज बता दूं, अब ऐसा तो देखो जैसे बादल क्या करते हैं आपस में टकराते हैं तो बिजली बनती है, मतलब वो जो आकाशीय बिजली बनती है ना, तो उस तरीके से ऐसा हो सकता है आने वाले भविष्य में ऐसा कुछ टेक्नोलॉजी आए जो इस तरीके के काम करे, लेकिन अभी के लिए तो नहीं है भाई। लेकिन हाँ, इस प्रकार की बिजली बहुत ही कारगर मतलब साबित हो रही है। सोच सकते हो करोड़ों वोल्ट गिर रही है तो कम नहीं होता। अगर मान लो इतनी बिजली हमें किसी तरीके से मिल जाए और हम किसी तरीके से इसे स्टोर कर लें तो भाई कम करने का तरीका हमारे पास है, वो हम किसी तरीके से कम जरूर कर लेंगे, ठीक है। चलिए अब आप समझिए lightning arrester क्या होता है। lightning arrester क्या है, एक प्रकार की ऐसी डिवाइस होती है जिसको कि पावर हाउस या सब स्टेशन या हम कह लें कि इलेक्ट्रिकल मशीन जैसे ट्रांसफार्मर, इन सभी को क्या सुरक्षा करने के लिए यूज करते हैं, जो ट्रांसमिशन लाइन और फीडर लाइन के अंत में और प्रारंभ में लगाया जाता है। यह क्या करता है कि जब आकाशीय बिजली गिरती है तो सीधा क्या करता है, इसके ऊपर गिरेगी तो ये क्या करेगा भाई, सीधे सीधे ना कि इसको ग्राउंड करा देता है। इसको क्या करा देगा, इसको ग्राउंड करा देता है। और जब यह ग्राउंड करा देगा तो जो यह हाई यानी करोड़ों वोल्ट गिरा है, यह सब स्टेशन या स्टेशन या कह लें ट्रांसमिशन लाइन में ज़्यादा घूम नहीं पाती है, इससे ऑपरेटर्स वगैरह खराब नहीं होते, बच जाते हैं। आगे पढ़ेंगे इसके ढेर सारे टाइप्स के बारे में, लिखने का तरीका यहीं पे है, समझ लीजिए। देखिए, power house and sub station पर प्रयुक्त प्रयुक्त इलेक्ट्रिकल मशीन जैसा कि आपको ट्रांसफार्मर, इक्विपमेंट, ऑपरेटर्स आदि की सुरक्षा के लिए ट्रांसमिशन एंड फीडर लाइन के प्रारंभ यानी स्टार्टिंग व एंड में lightning arrester का यूज किया जाता है, जो लाइन कंडक्टर द्वारा आई हुई बादलों की लाइटनिंग सर्ज को स्टेशन तथा सब स्टेशन से क्या होगा, परिसर यानी जो इस स्टेशन और सब स्टेशन में प्रवेश होने से, इंटर होने से उसे पहले ही अर्थ कर देता है, यानी क्या कह सकते हैं कि ग्राउंड करा देता है। इसलिए इसे स्टेशन अथवा सब स्टेशन पर लाइन एंड अर्थ कंडक्टर से संयोजित करके प्रतिस्थापित कर दिया जाता है। मतलब एक कंडक्टर द्वारा हम लोग इसको ग्राउंड कर देते हैं, और जिस कंडक्टर से करेंगे भैया उसका रेजिस्टेंस कम बहुत होता है, ठीक है, इस बात का ध्यान रहे। अब देखिए यहीं पे सब खेल चालू होगा, ठीक है, सब खेल यहीं से चालू हो रहा है। क्या चालू हो रहा है, वह खेल यह चालू हो रहा है कि मॉडर्न टाइप में जो हम लोग lightning arrester यूज कर रहे हैं ना, वह निगेटिव रेजिस्टेंस कैरेक्टरिस्टिक मटेरियल का यूज करके बनाया जाता है। इसका मतलब जिनका की रेजिस्टेंस जो होता है वोल्टेज के बढ़ने से घटता है। अब देखो यह जो फिगर है ना, अभी एक कॉपी और एक पेन लो और इसे पांच बार बनाओ, माइंड में एकदम सेट कर लो, क्योंकि आगे जो अभी नेक्स्ट क्लास में वो बताऊंगा, लेकिन यही फिगर का यूज करना पड़ेगा। यह बेसिक टाइप का है, आप इसे कर लो। हालांकि उसमें दूसरा फिगर आएगा, लेकिन मैं ये इसलिए कर रहा हूं क्योंकि उसमें वो कॉम्प्लिकेटेड वर्ड फिगर है, इसलिए काम इससे भी चल जाएगा। देखिए यह क्या दिखाएगा, पावर सर्किट, यानी जिसका Protection करना है उसको हम इसके एक वायर से यहाँ कनेक्ट करा देंगे और दूसरा एक नॉन लीनियर रेजिस्टेंस से होकर के ग्राउंड से हो जाता है।
अब देखिए इसके बीच में स्पार्क गैप रखा जाता है। होता क्या है, जब आपकी करोड़ों वोल्ट यानी जब आकाशीय बिजली आपकी जो करोड़ों वोल्ट है वह गिरती है इस पर ना आपके ट्रांसमिशन लाइन पे, तो इसके जो बीच का माध्यम है वह आयनाइज्ड हो जाता है। लेकिन जब नहीं गिरती तो 400 वोल्ट है या जिस भी अपना हिसाब से होगा उसने वोल्ट पे यह क्या होगा, इसके बीच का माध्यम आयनाइज्ड नहीं हो पाता है। तो आयनाइज नहीं होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब करोड़ों वोल्ट आएगा तो इसके बीच का माध्यम आयनाइज्ड हो जाएगा, जिससे कि इधर से आपकी जो करोड़ों वोल्ट इधर आपका आएगा और इधर से होते हुए सीधे ग्राउंड हो जाएगा और आपका सिस्टम क्या हो जाएगा, प्रोटेक्ट हो जाएगा, यानी जलने से बच जाएगा। और यही मेथड सभी lightning arrester का होता है, कोई दूसरा नहीं होता। अगर मान लो बाई चांस पेपर में आपको पूछ दिया तो आप क्या करोगे, ध्यान से समझो, पूछ दिया और आपको वह वाला नहीं याद है जो अभी आगे पढ़ाऊंगा, वह नहीं याद हो तो क्या करोगे, तो आप क्या करोगे, हेडिंग जो दिया है वह डाल देना, बाकी इसको बना देना और इसी को लिख देना, तो भी काम चल जाएगा। लेकिन यह कब के लिए है, यह कब के लिए भाई, यह तब के लिए जब आपको याद ना हो तब के लिए यह है। हालांकि हम आपको सब कुछ याद करा देंगे। तो फिगर आपने देखा, समझ भी लिया, आगे इसकी working principle of lightning arrester को समझ लीजिए, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। देखिए उपर्युक्त चित्र में, यानी ऊपर जो बना चित्र है, एक सामान्य यानी नॉर्मल lightning arrester को दिखाया गया है, शो किया गया है। इसमें सीरीज में एक स्पार्क गैप रखा जाता है तथा एक नॉन लीनियर रेजिस्टेंस को सीरीज में लगा करके हम लोग अर्थ कर देते हैं या ग्राउंड कर देते हैं। इसमें का lightning arrester का एक सिरा उस उपकरण से जोड़ देते हैं या जुड़ा होता है जिसका कि हमें Protection करना है, तथा दूसरा सिरा ग्राउंडेड होता है। अरेस्टर जो होता है, lightning arrester है, इसमें जो स्पार्क गैप को इतना रखा जाता है कि वह नॉर्मल वोल्टेज पे क्या होगा भाई, नॉर्मल वोल्टेज पे उसके जो बीच के जो मीडियम है वह आयनाइज नहीं कर पाती है। लेकिन जब आपका करोड़ों वोल्ट की आकाशीय बिजली या कह लें कि लाइटनिंग आके गिरेगी, ठीक है, परंतु जब आपका वही बताया गया कि लाइटनिंग आके गिरेगी तो उस समय क्या होगा, वोल्टेज का मान नॉर्मल वोल्टेज से, अगर हम बात कर लें कि वहां पे मान लो छाछठ केवी की है पावर आपकी, जब करोड़ों वोल्ट गिरी तो भाई वो कितना बढ़ जाएगा आपको पता ही है। नॉर्मल वोल्टेज मतलब वो जो छाछठ केवी था उतने पर, मतलब उतने पर तो आपका नॉर्मल काम करता है, इसका इसका सॉरी स्पार्क गैप जो है ना उसमें कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जब वो नॉर्मल वोल्टेज से अधिक यानी छाछठ केवी से अधिक का वोल्टेज जब उस पर यानी करोड़ों वोल्ट गिरेगा तो इस समय स्पार्क गैप के बीच का माध्यम जो है, मीडियम है, वह आयनाइज्ड हो जाता है तथा साथ में नॉन लीनियर रेजिस्टेंस जो इसका प्रतिरोध है, ठीक है, नॉन लीनियर रेजिस्टेंस का रेजिस्टेंस जो है वह अभी न्यूनतम हो जाता है। अब जब यह न्यूनतम हो गया तो इससे क्या होगा, इससे यह होगा टोटल वोल्टेज आपका ग्राउंड हो जाता है, टोटल वोल्टेज आपका ग्राउंड हो जाता है। यहाँ पे जो देखिए आपको नॉन लीनियर रेजिस्टेंस दिखाया गया, ये क्यों दिखाया गया है इसके बारे में थोड़ा समझ लीजिए। देखिए क्या होता है, बाई चांस, बाई चांस मान लो कि इसके बीच का माध्यम थोड़ा सा आयनाइज्ड भी हो गया, तो यह नॉन लीनियर रेजिस्टेंस ये इसको मतलब क्या करेगा कि इधर ग्राउंड नहीं होने देगा, नहीं तो आपका जो आपकी पावर सप्लाई आप जिसको Protection करना चाहते हो वही वोल्टेज यहाँ पे ग्राउंड होने लगा तो गड़बड़ हो जाएगा ना। तो इसी को देखते हुए नॉन लीनियर रेजिस्टेंस लगा है कि नॉर्मल में जब यह रहेगा तो यह जाने होने नहीं देंगे, अगर बाई चांस आ भी गया तो रोके रहेगा। लेकिन करोड़ों वोल्ट की बात हो रही है, जब करोड़ों वोल्ट आएगा तो जाहिर सी बात है भाई कि आपका मीडियम आयनाइज्ड होगा, नॉन लीनियर रेजिस्टेंस की वैल्यू कम होगी और तुरंत टोटल पावर आपकी ग्राउंड हो जाएगी और पावर सिस्टम या जिस भी सिस्टम का हम Protection कर रहे हैं वह पूरी तरीके से बच जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। नेक्स्ट टॉपिक समझिए। नेक्स्ट टॉपिक समझना नहीं, सिर्फ देखना ही है, यानी टाइप्स ऑफ lightning arrester, कितने प्रकार के lightning arrester है और कौन-कौन से आपके पढ़ने हैं ये समझ लीजिए। देखिए ये कई प्रकार के होते हैं, जैसे देख सकते हैं rod gap lightning arrester, horn gap lightning arrester, multi gap lightning arrester, sphere gap lightning arrester, explosion, ठीक है, explosion type lightning arrester, thyroid lightning arrester और इलेक्ट्रोलाइट lightning arrester. तो यह कई प्रकार के lightning arrester हैं। और हाँ, एक चीज और आपको मैं यहीं पर कंफर्म कर दूं, लाइटनिंग की स्पेलिंग आप लोग एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। अगर बुक में देखेंगे तो कुछ इस तरीके का देखने को मिला, L I G S T N या I N G लिखा था, लेकिन अगर वही सिलेबस देखेंगे तो L I G S T E N I N G करके लिखा है, तो आप लोग देख लीजिएगा, लेकिन बाकी बता दिया लाइटनिंग ही पढ़ेंगे इसको। अब देखिए पढ़ना कौन कौन सा आगे इसमें, रॉड गैप को पढ़ना, हॉर्न गैप को पढ़ना, लेकिन यह इतने कारगर नहीं होते हैं, सिर्फ इन्हें क्या करते हैं कि साइड में लगा देते हैं। साइड में लगाने का तात्पर्य है कि जैसे मान लो कि और जो और अगला बता दूं पहले, जो पढ़ोगे थायराइड और इलेक्ट्रोलाइट, तो यही दोनों ज़्यादा उपयोग किया जाता है, उसमें भी थायराइड वाला ज़्यादा यूज़ किया जाता है। अब देखो क्या होगा ना, यह लगा, ये सब लगे रहेंगे, अगर मान लो थायराइड लगा उसके साथ क्या रहेंगे, ये बैकअप के लिए लगा होता है इसमें से कोई एक। इसमें क्या होगा कि मान लो एक खराब हो गया, यह बाई चांस, अ, कहीं खराब हो गया तो क्या करेगा, तो अब इतने थोड़ी है कि इंजीनियर तुरंत आकर के उसको बनाने लगेंगे, चेक करेंगे कि भाई कहाँ का खराब हुआ, ऐसा थोड़ी करेंगे, नहीं, बैकअप के लिए लगा देते हैं यह वाला उसके साइड में, ताकि यह अगर खराब हो गया तो यह भी थोड़ा काम, मतलब काम चलाऊं, काम चलता रहे। आपको पता है इंडिया कितने जुगाड़ पर चलती है, तो यही चीज़ आप समझ लीजिए। अब देखो यह जो टॉपिक्स है ना, यह मैं दूसरे Video में बताऊंगा। एक Video में इसके बाद वाले में यह दोनों टॉपिक यानी रॉड गैप और हॉर्न गैप टाइप का खत्म कर दूंगा, और दूसरे में थायरिस्टर, अ, थारी, सॉरी, थायराइड और इलेक्ट्रोलाइट टाइप का खत्म कर दूंगा। तो I hope आप समझ गए होंगे कि lightning arrester क्या होती है और जो आपकी आकाशीय बिजली गिरती है उसकी कितनी वैल्यू होती है, कैसे काम करता है lightning arrester और इसके प्रकार के बारे में। I hope अगर आपको यह Video लेक्चर पसंद आए तो इस Video को लाइक कर सकते हैं, नए हो तो अपने दोस्त का मतलब शेयर वेयर कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। आज के लिए इतना ही, मैं मिलूंगा नई क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।